आप सभी को जैमासी की दोस्तों मैं हूँ साहिल और आप देख रहे हैं Music for God तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो हम गीज सिखने जा रहे हैं उस गीज का नाम है पाक रूप और दोस्तों यदि आपको गीज सिखना चाहते हैं और दोस्तों इस सांग में जो हम Chords उस करने वाले हैं उसे भी एक बार हम प्ले करके देख लेते हैं सो फर्स्ट कोड इस एफ माइनर कोड और सेकंड कोड इस डी शार्प मिजर कोड और थर्ट कोड इस C शार्प मिजर कोड दोस्तों सबसे पहले हम इस सॉंग के कुरस को प्ले करना सिखेंगे तो दोस्तों इस के कुरस के शुरुवात के जो लाइन है वो कुछ इस प्रकार से है मेरी सांसों में आ, मेरे दिल में समा तो इस लेंग को दोस्तो अभी हम प्ले करना सिखेंगे तो चलिए दोस्तो इस लेंग को एक बड़ हम सभी फिंगरिंग के साथ प्ले करके देख लेते हैं और इसके आगे के जो लाइन है दोस्तो कुछ इस प्रकार से है मेरी आखो में आ, मेरी बंजा, जुबा तो इस लेंग को दोस्तो अभी हम प्ले करना सिखेंगे तो चलिए दोस्तो इस लेंग को एक बड़ हम सभी फिंगरिंग के साथ प्ले करके देख लेते हैं और इसके आगे के जो लाइन है दोस्तो कुछ इस प्रकार से है हर रस्ते पे तू साथ चलना मेरे तो इस लाइन को दोस्तो अभी हम प्ले करना सिखेंगे तो चलिए दोस्तो इस लाइन को एक बड़ हम सभी फिंगरिंग के साथ प्ले करके देख लेते हैं और इसके आगे के जो लाइन है दोस्तो कुछ इस प्रकार से है बन के खुशबू जिसम से महकना मेरे तो इस लाइन को दोस्तो अभी हम प्ले करना सिखेंगे चलिए दोस्तो इस लाइन को एक बड़ हम सभी फिंगरिंग के साथ प्ले करके देख लेते हैं और इसके आगे के जो लाइन है दोस्तो कुछ इस प्रकार से है ए पाक रू ए पाक रू तो इस लाइन को दोस्तो अभी हम प्ले करना सिखेंगे और हाँ दोस्तो इस लाइन को में दो बार रिपीट करना है तो चलिए दोस्तो इस लाइन को एक बार हम सभी फिंगरिंग के साथ प्ले करना हैं प्ले करके देख लेते हैं तो ये तो दोस्तो इस साओं का कोरास जिसे अभी हमने प्ले करना सिखा और चलिए दोस्तो अब हम इस सौंग के इस टेंजा को सिखना स्टार्ट करते हैं और हाँ दोस्तो जो कोट्स एन नोट्समा आपको इस सौंग के फर्ष इस टेंजा के लिए बताऊंगा same pattern के साथ आपको इस song की जितने भी stanza है उनको भी बिल्कुल same pattern के साथ आपको play करना है तो चले दोस्तो इसके stanza को अब हम सिखना start करते हैं दोस्तो इसके stanza की शुरुवात की जो line है वो कुछ इस प्रकार से है मुझे हर शक्स से प्यार करना सिखा तो इस लाइन को दोस्तो अभी हम play करना सिखेंगे तो चलिए दोस्तो इस लाइन को एक बर हम same figuring के साथ play करके देख लेते हैं और इसके आगे की जो राइने दोस्तो कुछ इस प्रकार से है मुझे हर शक्स को माफ करना सिखा तो इस लाइन को दोस्तो अभी हम play करना सिखेंगे चले दोस्तो इस लाइन को एक बड़ हम सही fingering के साथ play करके देख लेते हैं और जैसे दोस्तो आप इन दो lines को repeat कर लेते हैं उसके बाद आगे आपको कुछ lines play करने हैं और वो lines जो है दोस्तों वो कुछ इस प्रकार से है तू बताए जो मुझको मैं वो कर सकूँ तो इस line को दोस्तों अभी हम play करना सिखेंगे तो चले दोस्तों इस line को एक बार हम same figuring के साथ play करके देख लेते हैं और इसके आगे के जो line है दोस्तों कुछ इस प्रकार से है तू सिखाए जो मुझको मैं वो कर सकूँ तो इस line को दोस्तों अभी हम play करना सिखेंगे तो चले दोस्तों इस line को एक बार हम same figuring के साथ play करके देख लेते हैं और जैसे ही दोस्तों आप इन दो lines को प्ले कर लेते हैं उसके बाद आपको फिर से ही इन दो lines को repeat करना है और जैसे ही दोस्तों फिर आप इन दो lines को भी repeat कर लेते हैं उसके बाद दोस्तों आपको एपाकरू एपाकरू यह वाले line को दोस्तों आपको प्ले करना है ये था दोस्तो इस गीद का टुटोरियल मुझे आशे आपको वीडियो पसंद आ होगा और दोस्तो यदि आपको वीडियो पसंद आ तो इस वीडियो को जिरो लाइक किजे और अपने दोस्तों को शेयर किजे और दोस्तो यदि आप चैनल का नए है तो चैनल को सब्सक्राइब सुझे, मिलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में, आप तरी कोई गर्फीर जैमेती की